बिहार के तमाम लोगे कत्रित हो चुके है नारसी पर बिहार में जिस तरीके से बवाल मचा है विपक्ष के साथ जेडियू नेता ने भी बड़ा पयान दे दिया है बिहार विधन सभा की शीद कालिन सत्र के तीसरे दिन विपक्ष ने एनारसी के मुद्दे को लेकर सत्ता पक्ष पर आरोप लगाए और जम कर हंगामा किया हंगामे के बीच जदियू नेता खुशीद आलम ने एनारसी का समर्थन की और बड़ा बयान दिया जदियू नेता और बिहार के लपसंख्यक कल्यान मंद्री खुशीद आलम ने इनार्सी का समर्थन करते हुए कहा कि जो भारत के रहने वाले नहीं उनको भारत में कैसे रहने दिया जा सकता है क्या हम पड़ोसी मुलके अवैद लोगों को भारत में रहने की इजासत दे जो बाहर के हैं उनको बाहर जाना पड़ेगा जदियू नेता के सबयान से बहार में सियासी सरगर्मिया तेज हो गई हैं ये वही खुशीद आलम है ये वही खुशीद आलम और फ्रोज अहमद है जो कि वर्ष 2017 में सरकार के विश्वास मत के दोरान विधान सभा में जैश्वी राम के नारे लगा कर चर्चा में आये थे किशन गंज से AIMIM के एकमात्र विधायक कमरूल लोदा ने इनर्सी मुद्धे पर कहा कि इसे भी हर सरकार लागू करे इनर्सी किशन गंज में कोई भी गुसपैटिया नहीं है कुछ नहीं मिलेगा वहीं इस मुद्धे पर भागपा माले और राजद ने जमकर हंगामा किया और नर्सी वापस लेने की मांग की आरजडी और वामदल ने कहा कि इस मुद्धे पर हम कारियस्तगन प्रस्ताव लाएंगे इस तरीके से राजद और वामदल इसका विरोध करते हैं और जदियू इस मुद्धे पर अपना स्टैन क्लियर करने की उनसे मांग करते हैं जदि दिदल को जानकारी का भाव है तो क्या वाकई में यह मुद्दा यूहीं लटका रहेगा बीजेपी पूरे देश में इनर्सी लागू करने की मांग कर रही है काफी लंबे समय से इस मुद्दे पर बीजेपी को एंडिये की सहयोगी लोजबा का भी साथ मिला है लोजबा धेक यह मुख्य मंतरियों और ऐसे में राज्य कहाएं जा आदेश की 55 फिजय दिक जनसख्या है अश्यर है कि कि उन्में से कितने लोगों से नर्सी पर विमश्च किया गया और कितने अपने अपने राज्यों में इसे लागू करने के लिए तयार है इस पर पलतवार करते हुए केंद्र इंद्री गिराज सिंग ने कहा कि सहमती और आमसहमती का क्या सवाल एंइर शी से उन्हें निकाला जाएगा जो अवैद है और इसी मुद्धे पर लगाirie अतार हंगामा जारी है जमकर आज भी हंगामा हुआ है विपक्ष ने सवाल पूछे हैं विपक्ष के साथ ही जेड्यू के भी बयान सामने आए नेक्सट नाइन भोजपुरिया के लिए शशी प्रेया सिंग के रिपॉट नेक्स्ट नाइन न्यूज भोजपुरिया के सब्सक्राइब करी अले टेस्ट अपडेट खातिर बेल के आइकन वाला बटन दबाई